नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में Realme C21Y vs. Infinix Smart 5 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Realme C21Y में 6.48 इंच जब की Infinix Smart 5 में 6.76 इंच की लेंथ मिलती है बात करें थिकनेस की तो Realme C21Y में 0.36 इंच जब की Infinix Smart 5 में 0.35 इंच की थिकनेस मिलती है जो की सेम जैसी ही है अब बात करते हैं वेट की तो Realme C21Y में 200 ग्राम्स जब की Infinix Smart 5 में 207 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की Realme C21Y से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही इपस LCD की डिस्प्ले मिलती है डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही Realme C21Y में 20 रेशियो 9 जब की Infinix Smart 5 में 20.5 रेशियो 9 मिलता है Display Size की बात करे तो, Realme C21Y में 6.5 inches जबकि Infinix Smart 5 में 6.82 inches मिलती है Display Resolution, Realme C21Y में 720 x 1600 और Infinix Smart 5 में 720 x 1640 मिलता है Screen to Body Ratio, Realme C21Y में 89.59 प्रतिशत जबकि Infinix Smart 5 में 82.66 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, Realme C21Y में 270 pixel प्रतिश जबकि Infinix Smart 5 में 263 pixel प्रतिश मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशताएं की जोकी Mobile Phone का महत्वपूल हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीता Features कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Man Camera की तो, Realme C21Y में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera देखने को मिलता है और Infinix Smart 5 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो, Realme C21Y में 7 डिफरेंट टाइप के Features मिल जाते हैं और Infinix Smart 5 की बात करें तो उसमें 10 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की 5 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। अब बात करते हैं हाद्वेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफर्मेशन देखते हैं। हाद्वेर में सबसे पहले CPU जोकी स्पीक के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो, Realme C21Y में Mali G52 जबकी Infinix Smart 5 में Power over GE8300 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो, Realme C21Y में Unisoc T610 और, Infinix Smart 5 में MediaTek Helio G25 मिलता है। बात करें RAM की तो, Realme C21Y में दो वैरियंट देखने को मिलता है। जिसमें 3GB, 4GB की RAM मिलती है जबकी Infinix Smart 5 में एक ही वैरियंट देखने को मिलता है। जिसमें 2GB RAM मिल जाती है। बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो, Realme C21Y में दो वैरियंट देखने को मिलता है। जिसमें 32GB, 64GB की स्टोरेज मिलती है जबकि Anfinix Smart 5 में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 32GB स्टोरेज मिल जाती है Expandable Memory दोनों फोन में अप तो 256GB है Operating System की बात करें तो Realme C21Y में Android V11 जबकि Anfinix Smart 5 में Android V10 Q देखने को मिलती है Battery Realme C21Y में 5000mAh जबकि Anfinix Smart 5 में 6000mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो Realme C21Y में 2 Colors जबकि Anfinix Smart 5 में 3 Colors option मिलते है तब Information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Realme C21Y में 2 Variant देखने को मिलते है जिसमें की 3GB RAM 32GB Storage के साथ 8999 रूपीस 4GB RAM 64GB Storage के साथ 9999 रूपीस में मिलता है और बात करें Infinix Smart 5 की तो उसमें एक ही Variant मिलता है जोकि 2GB RAM 32GB Storage के साथ 7199 रूपीस में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फाइदे और नुकसान की तो दोनों फोन में 6 फाइदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है फाइदली बात करें है Result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रांट-सल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में Realme C21Y आगे है दोस्तों, अब हम सेन प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Realme C11 है, जो की 7,690 रुपे में मिलता है दुसरा Realme C21 है, जो की 8,999 रुपे में मिलता है तीसरा Realme C25S है, जो की 10,499 रुपे में मिलता है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें टेक्नो पोवाटू है जो की 10,499 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना